एक साल पहले वाड़ी थाना क्षेत्र के अंबेडकर नगर की एक नाबालिग लड़की लापता होने से मामला दर्ज किया गया था। प्राप्त जानकारी के अनुसार पीड़ित बच्ची के पिता ने 28 अगस्त 2020 को शाम करीब 4 बजे वाड़ी पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी कि पीड़िता को अंबेडकर नगर वाड़ी से अगवा किया गया है। इस संबंध में वाड़ी पुलिस ने अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया था। नाबालिग भी 16 साल की है और उसे एक अज्ञात आरोपी ने बहलाया था। 17 साल की लड़की बिना किसी को बताए अपनी मर्जी से घर से निकली थी। पुलिस को घटना की सूचना मिलते ही वाड़ी थाने के डीबी प्रभारी पीएसआई साजिद अहमद ने नाबालिग बच्ची की तलाश शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक अंबेडकर नगर की रहने वाली और पास में रहने वाले लोगों ने बताया कि बच्ची आरोपी विवेक पिल्लेवान के साथ भागी थी। पुलिस को विवेक पिल्लेवान के एक दोस्त से मोबाइल नंबर मिला। आरोपी का दोस्त कुही गांव के जंगल में छिपा था। पुलिस को चकमा देकर वह भागता रहा। अंततः आरोपी के मित्र शुद्धोधन रामजी रामटेके निवासी चिकन टुकुम कुही को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। उसके मोबाइल का सीडीआर कॉल करने वालों में से अधिकांश की पहचान शुद्धोधन रामजी रामटेके चिकना तुकुम कुही से हुई थी, जिन्हें गिरफ्तार कर पूछताछ की गई थी। अपने वरिष्ठों की तत्काल अनुमति से डीबी प्रभारी साजिद अहमद, एचसी सुनील मस्के, सतीश इंसाकर, ईश्वर राठौर, प्रदीप ढोके, प्रमोद सोनन प्रमोद सोनोन और हेमराज बेराद हैदराबाद के लिए रवाना हो गए थे। पुलिस ने आरोपी 23 वर्षीय विवेक पिल्लेवान और नाबालिग पीड़िता को गिरफ्तार कर लिया और आरोपी विवेक पिल्लेवान पर धारा तीन के अनुसार गिरफ्तार किया गया। आगे की जांच वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक प्रदीप सूर्यवंशी के मार्गदर्शन में की जा रही है।